Hello students, hi, welcome back to my channel learning with Divya. Students, आज का टॉपिक है फोक आर्ट इन इंडिया। आज हम भारत में प्रचलित लोक जो आपकी कलाएं हैं उसकी बात करेंगे, ठीक है। लोक चित्रकला की बात करेंगे। लोक चित्रकला की बात मतलब traditional, traditional art, traditional paintings जो कि किसी पर्टिकुलर किसी ट्रेडिशन की होती हैं, किसी पर्टिकुलर किसी रीजन की होती हैं, किसी पर्टिकुलर क्षेत्र को दर्शाती हैं भारत में। तो ऐसे हमारे भारत में आपके इतने सारे स्टेट्स हैं, 29 स्टेट्स हैं, तो अलग-अलग रीजन में अलग-अलग तरीके की पेंटिंग्स आपको दिखती हैं। तो उन्हीं चित्रकला के नाम हमारे एग्जाम में हमसे पूछ लिए जाते हैं। तो आज हम वही चित्रकला के बारे में जानेंगे। ओके स्टूडेंट्स, तो आज का वीडियो जो रहेगा वो रहेगा Folk Art of India. आज आप भारत की जो विभिन्न प्रकार की जो फोक आर्ट हैं, लोक कलाएं हैं, उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। आप उसको पॉइंट आउट कर लेंगे कि कहाँ पर कौन से इंपॉर्टेंट है। बस इतना ही आपसे TGT PGT में पूछा जाता है स्पेशली कि ये चित्रकला किस क्षेत्र की है या ये चित्रकला किस राज्य से संबंधित है। तो इसको आपको ध्यान रखना होगा और अपने नोट्स में लिख लेना होगा। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। सारे स्टूडेंट्स फटाफट से लाइव ज्वाइन कर लीजिए एंड फटाफट से आप लोग जो हैं एक कॉपी पेन जरूर ले लीजिएगा ताकि आप साथ के साथ अपने नोट्स मेंटेन करते चलें। So let's start the topic student. आज हम पढ़ेंगे folk art of India. Now the first is, सबसे पहली जो आर्ट है वो है आपके तंजौर पेंटिंग। तंजौर बोलिए या इसे तंजावुर पेंटिंग भी बोल सकते हैं आप, तंजौर चित्रकला बोल सकते हैं आप। ये तमिलनाडु की है। ये किस आपके स्टेट से बिलोंग करती है? तो ये तमिलनाडु स्टेट से बिलोंग करती है तंजौर चित्रकला। इसमें क्या था, तंजावुर एक दक्षिण भारतीय चित्रकला शैली है जिसकी उत्पत्ति जो है आपके 1600 में दक्षिण भारत के तंजौर नामक शहर में हुई थी। यह शहर दक्षिण भारत के तमिलनाडु राज्य में स्थित है। इसी शहर से उत्पत्ति के आधार पर इस चित्रकला को तंजौर पेंटिंग के नाम से भी जाना जाता है। यह है आपके तंजौर पेंटिंग। जब हम चित्रकला की बात करते हैं स्टूडेंट, तो केवल और केवल इसका मतलब ये नहीं होता है कि इसकी केवल एक पेंटिंग बना सकते हैं, इससे फैब्रिक भी बनाया सकता है, मतलब फैब्रिक को भी पेंट किया जा सकता है, बेडशीट्स बनाई जा सकती हैं, पिलो कवर्स बनाए जा सकते हैं, या कोई भी चीज़ अपने घरों में भी लोग इसका यूज़ करते हैं, डेकोरेशन में यूज़ कर सकते हैं। तो ये है चित्रकला। आप लोग भी कहीं जाते होंगे तो किसी पर्टिकुलर स्टेट से कोई चीज़ लेके आते होंगे कि ये वहाँ की फेमस चीज़ है, है ना। तो उसको हम बोलते हैं चित्रकला, लोक चित्रकला। मतलब ट्रेडिशनल, हम किसी की ट्रेडिशनल, अ, क्षेत्र की किसी भी, अ, जगह की जो है वहाँ की जो लोक कला है उसको लेकर के आए या हमने उसको जाना। तो तंजौर जो है वो आपके तमिलनाडु की चित्रकला है, ठीक है। और लुक इस टाइप का कुछ जो है उसमें डिजाइन होता है, जो देवी देवता हैं उसके चित्र इसमें बनाए जाते हैं। क्लियर है?
सेकंड देखेंगे स्टूडेंट, सेकंड है आपके पिथौरा पेंटिंग गुजरात। पिथौरा पेंटिंग गुजरात, तो आपको ये पता होना चाहिए कि पिथौरा पेंटिंग्स कहाँ बनाई जाती है, तो पिथौरा पेंटिंग्स आपके गुजरात में बनाई जाती है। चलिए इसके बारे में भी थोड़ा सा जान लेते हैं। पिथौरा पेंटिंग जो है वो आपके भील जनजाति के सबसे बड़े त्योहार पिठौरा का घर की दीवारों पर बनाई जाने वाली चित्रकला है। यह एक पारंपरिक कला है और इसमें मेनली सात घोड़े शायद वो लोग दिखाते हैं। इसका एक बहुत इतिहास है, तो उतना हमें जाने की जरूरत नहीं है उतना डिटेल में, क्योंकि ऐसे इतिहास नहीं पूछने वाले आपसे TGT PGT में स्पेशली। सिंपल आपको ये पता होना चाहिए कि ये कहाँ की पेंटिंग है, तो ये गुजरात की पेंटिंग है पिथौरा पेंटिंग। और अगर ज़्यादा से ज़्यादा पूछेंगे कि किसके द्वारा बनाई जाती है, तो भील जनजाति के द्वारा बनाई जाती है, ठीक है, भील जनजाति के द्वारा। और कुछ इस तरीके की ये पेंटिंग आपको दिखेगी और ये गुजरात में बनाई जाती है, आप देख सकते हैं, आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है। अब ये जो पेंटिंग है ये आपके इससे फैब्रिक भी बनाए जा सकते हैं, इससे आपके अलग-अलग तरीके के गारमेंट्स तैयार किए जा सकते हैं, मतलब कुछ भी। और ये लोग अपने घर पर भी जो है इसका यूज़ अपने घर की दीवारों को कलर करने में भी या डेकोरेट करने में भी करते हैं। क्लियर है स्टूडेंट? तो सेकंड हमने पढ़ी पिथौरा पेंटिंग जो कि कहाँ की है, गुजरात से रिलेटेड है। Now the third is Gond कला। गोंड जनजाति रहती है आपके मध्य प्रदेश में, तो उन जनजातियों के द्वारा एक चित्रकला फेमस है हमारे इंडिया में, उसका नाम है गोंड चित्रकला। मध्य प्रदेश के मंडल जिले की प्रसिद्ध जनजातियों में से एक गोंड द्वारा बनाई गई चित्रकला है। इसको विशिष्ट कला शैली को गोंड चित्रकला के नाम से भी जानते हैं आप। तो ये कुछ इस तरीके की दिखेगी आपको, जैसा कि आपको पिक्चर में शो हो रहा है, ये आपको इस तरीके का नजर आएगा। लंबाई और चौड़ाई केवल इन दो आयामों वाली ये कलाकृतियां खुले हाथ द्वारा बनाई जाती हैं। इनका जीवन दर्शन प्रदर्शित करती हैं। गहराई जो किसी भी चित्र का तीसरा आयाम माना जाता है, जिसको आप क्रोमा या इंटेंसिटी बोलते हैं, हर लोक कला शैली की तरह इसमें भी सदा लुप्त रहती है। मतलब इसमें आपको दिखाई नहीं देगी, लेकिन हाँ वो चीज भी इसमें हम जैसे कलर्स की जो डायमेंशंस हैं, जिसमें हम ह्यू का यूज करते हैं, क्रोमा इंटेंसिटी का यूज करते हैं, ठीक है, तो वो आपको दिखाई देगा। वैल्यू का यूज करते हैं आप, वो सब आपको इस पेंटिंग में दिखाई देगी। ये पेंटिंग ही कहना चाह रहे हैं। एंड लोक कलाओं के कलाकारों की सादगी और सरलता की परिचायक हैं। तो कुछ इस तरीके की ये पेंटिंग दिखती हैं। मध्य प्रदेश में आपके गोंड चित्रकला जो है बनाई जाती है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे सबसे ज्यादा गोंड जनजाति निवास करती है, तो ऐसे ये यहाँ की फेमस चित्रकला है। Now the fourth is student है आपके चेरियल स्क्रॉल या चेरियल आपके चित्रकला, इसको बोलेंगे चेरियल चित्रकला। चेरियल चित्रकला जो है आपके ये तेलंगाना में बनाई जाती है। तेलंगाना जो कि आंध्र प्रदेश से अलग होकर अलग राज्य बना है। इस पेंटिंग की स्पेशलिटी ये थी कि इसमें गिलहरी के बालों से जो है ब्रश बनाए जाते थे, जिससे कलर किया जाता था वो ब्रश गिलहरी के बाल वाले होते थे। तो ये चेरियल पेंटिंग है, ये भी वहां की एक जनजाति है उसके द्वारा बनाई जाती है, तेलंगाना में बनाई जाती है। तो ये कुछ इस तरीके की आपको दिखेगी चेरियल पेंटिंग।
तेलंगाना में बारहवीं शताब्दी से पहली बार हुई थी। आज ये पारंपरिक कला रूप केवल हैदराबाद, तेलंगाना और इसके आसपास पाया जाता है। ये खादी के कपड़े या कैनवास पर बनाए जाते हैं। इसमें इमली के बीज के पेस्ट, चौक पाउडर, पेड़ के गोंद, चावल स्टार, सफेद मिट्टी के मिश्रण से इनको तैयार किया जाता है। चूंकि ये चित्रकला है तो पहले क्या था हमारे पास, पहले हमारे पास कुछ ऐसे तो थे नहीं कि कोई आपके पास सिंथेटिक डाइज या कलर्स थे, सब प्राकृतिक था। कोई हल्दी का यूज़ करता था, कोई चावल का यूज़ करता था, कोई आटे का यूज़ करता था। अब जैसे उत्तर प्रदेश की एक आपको पता है फेमस आपके वो है, क्या बोलते हैं उसको, फर्श की कला है। फर्श कला आप बोलेंगे उसको, आप फ्लोर पेंटिंग बोलेंगे, फर्श सजावट बोलेंगे। तो हम चौक पूरना करते हैं कि नहीं करते हैं, तो उसमें हम आटे का यूज़ करते हैं, कुछ लोग मैदा से भी बनाते हैं। तो पहले यही सारी चीज़ें थी घर को डेकोरेट करने के लिए, है ना। तो तेलंगाना में भी जो वहाँ के लोग थे वो भी कपड़ों पर भी डिजाइन बनाते हैं इस तरीके के, और इसमें चौक पाउडर है, पेड़ का गोंद है, चावल स्टार्च है, ये सब चीज़ें यूज़ करते हैं और कुछ इस तरीके के डिजाइन आपको दिखाई देंगे। नेक्स्ट देखते हैं स्टूडेंट, नेक्स्ट है आपके पांचवें नंबर पे आती है बिहार की चित्रकला है मंजूषा। बिहार की चित्रकला जो यहाँ पर मैं आपसे बात कर रही हूँ वो है मंजूषा। मंजूषा भी आपके बिहार की एक प्राचीन चित्रकला है बिहार की, और स्पेशली बिहार में जो है आपके मंजूषा भागलपुर बिहार से है। ये भागलपुर डिस्ट्रिक्ट में आपके ही की जाती है। जैसे मधुबनी पेंटिंग आपके बिहार की फेमस पेंटिंग है और वो आपके मधुबनी जिले से की जाती है, ऐसे ही आपके मंजूषा पेंटिंग जो है ये भागलपुर डिस्ट्रिक्ट से की जाती है, मतलब भागलपुर बिहार से रिलेटेड है, ठीक है। ये यह भी एक प्राचीन और ऐतिहासिक रूप से महत्वपूर्ण कला है और कुछ कुछ ये आपको जो है मधुबनी पेंटिंग जैसी ही दिखाई देती है। इसमें मधुबनी कला के समान ही माना जाता है। मंजूषा कला या मंजूषा कला को अक्सर नाग पेंटिंग के रूप में जाना जाता है। ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है जिसे आप सब नोट करेंगे कि नाग पेंटिंग के नाम से किसको जाना जाता है, तो मंजूषा पेंटिंग को नाग पेंटिंग के नाम से जानते हैं। ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है। नाग पेंटिंग के रूप से ना, नाम से जाना जाता है। विदेशियों द्वारा कलाकार में घूमते हुए सांपों के रूप में केंद्रित चित्रित चरित्र बिहुला के प्रेम और बलिदान की कहानी को ये चित्रित करते हैं। तो ये आपको एक इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ से मिला, एक आपको जानने के मिली मंजूषा चित्रकला कहाँ से है, तो मंजूषा चित्रकला आपके भागलपुर डिस्ट्रिक्ट बिहार से संबंधित है और इसको जो है वो नाग पेंटिंग के नाम से भी जाना जाता है। ये आपके मधुबनी से ही मिलती जुलती पेंटिंग है। क्लियर है स्टूडेंट, आप सभी को क्लियर है? नेक्स्ट चलें, नेक्स्ट पेंटिंग की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट चित्रकला है आपके सिक्किम की। सिक्किम में आपके थंगका चित्रकला की जाती है। कौन सी चित्रकला की जाती है? थंगका। स्पेशली ये आपके तिब्बत रीजन से है, तो तिब्बत में आपके सिक्किम बॉर्डर टच करता है, अरुणाचल प्रदेश भी उसको टच करता है, तो अरुणाचल प्रदेश में भी ये पेंटिंग देखने के लिए मिलती है। लेकिन स्पेशली अगर सिक्किम से पूछे तो सिक्किम में आपके थांगका चित्रकला देखने के लिए मिलती है। कपास मतलब कॉटन की जो आपके फैब्रिक होते हैं, इस पर इस भगवान बुद्ध की कलाकृतियों को इसमें दिखाया जाता है, जिसमें कपास पर एक तिब्बती बौद्ध कलाकृति है। इसमें बौद्ध देवता पौराणिक सेंटिंग्स को दर्शाती रेशम की कलाकृतियों का यूज किया जाता है।
ये आपको इस तरीके की कुछ पेंटिंग दिखाई देगी। भगवान बुद्ध के चरित्र को, भगवान बुद्ध की जीवनी को इस पेंटिंग्स के थ्रू जो है वो दर्शाया जाता है। और ये नेपाल में भी देखी जाती है ये पेंटिंग, आपके स्पेशली तिब्बती रीजन्स में भी देखी जाती है। तो हमारे ये यहाँ, हमारे यहाँ ये सिक्किम में देखने के लिए मिलती है। अगर हम भारत की बात करते हैं, कुछ अरुणाचल प्रदेश के राज्यों में भी ये देखने के लिए, सॉरी अरुणाचल प्रदेश में भी आपको देखने के लिए मिलेगी। ठीक है, समझ में आ गया सबको। तो इस चित्रकला का नाम क्या है? इस चित्रकला का नाम है आपके थांगका चित्रकला, जो कि कहाँ से रिलेटेड है? आपके सिक्किम से रिलेटेड है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं स्टूडेंट, क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ चलते हैं, मतलब सेवेंथ आपके फोक आर्ट की तरफ चलते हैं। मैं क्वेश्चन बोल गई, जो कि है झारखंड से संबंधित। झारखंड में आपके पैटकर, पैटकर पेंटिंग की जाती है, इसका नाम ही है आपके पैटकर। ठीक है, पैटकर पेंटिंग आप इंग्लिश में भी लिख सकते हैं Paitkar, P A I T K A R. तो पैटकर पेंटिंग है, आप हिंदी में भी इसको पैटकर पेंटिंग ही बोलेंगे। ये भी झारखंड में आपके गांव है पैटकर, वहां में कुछ जनजाति रहती हैं, वो लोग इसको जो है मनाते हैं, इस पेंटिंग को बनाते हैं। तो पैटकर इस गांव की पारंपरिक पेंटिंग है, एक कला रूप जो गांव में प्राचीन कला से मौजूद है। पैटकर पेंटिंग को झारखंड की स्क्रॉल पेंटिंग के रूप से भी जाना जाता है, झारखंड की स्क्रॉल पेंटिंग के रूप से भी जानते हैं। और कुछ इस तरीके का डिजाइन इसमें आपको देखने के लिए मिलेगा। वहां की जनजाति बनाती है तो वहां के अपने जैसे ही जैसे वो लोग रहते हैं उसी ट्रेडिशन को वो इस पेंटिंग में दिखाते भी हैं। तो ये पेंटिंग है आपके पैटकर पेंटिंग, कहाँ से है? ये झारखंड से है, ये आप ध्यान रखेंगे। ठीक है स्टूडेंट, देखिए ये हम फोक आर्ट की बात कर रहे हैं। मैं आपको फ्लोर पेंटिंग अलग पढ़ाऊंगी। फ्लोर पेंटिंग मतलब जो स्पेशली फर्श पे की जाती है। जैसे हम अल्पना पढ़ते हैं तो बंगाल की अल्पना है, ये फर्श की सजावट है जिसको आप रंगोली बोलते हैं। तो महाराष्ट्र में उसे रंगोली के ही नाम से जाना जाता है। जैसे हम लोग बोलते हैं हम रंगोली बनाएंगे, लेकिन उत्तर प्रदेश में स्पेशली चौक पूर्णा बोला जाता है। मांडला जैसे आपके राजस्थान की है, तो वो एक हम अलग उसको पढ़ेंगे कैटेगरी में, उसको मैं आपको फर्श सजावट में पढ़ाऊंगी कि जैसे फ्लोर को लोग किस तरीके से डेकोरेट कर सकते थे। लेकिन हम जो बात कर रहे हैं, ऐसा नहीं है कि इसका यूज आप फर्श पे नहीं कर सकते या आप मतलब दीवारों पे इसको यूज नहीं कर सकते बनाने में, बट स्पेशली इनका यूज जो है वो फैब्रिक कंस्ट्रक्शन में या अपनी चित्रकला को ये किस तरीके से दिखा सकते हैं, अपने वॉल्स को सजा करके दिखा सकते हैं, मतलब दीवारों पे पेंटिंग कर सकते हैं इसकी, या स्पेशली आप लोग पेंटिंग बनाते होंगे किसी कपड़े पे पेंटिंग कर सकते हैं, या इसकी चादरें बना सकते हैं, फैब्रिक बना सकते हैं। तो इस तरीके से ये अपनी चित्रकला को दर्शाते हैं। तो ये है भारत की प्रमुख चित्रकला के बारे में आप जान रहे हैं। जब हम बात करेंगे स्पेशली भारत की प्रमुख रंगोली या हम फर्श सजावट की, तब उसमें मैं आपको अल्पना, मांडला ये सब बताऊंगी। ठीक है स्टूडेंट्स, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। आप लोग सोच रहे होंगे कि मैम ने मांडला नहीं बताई, मैम ने अल्पना नहीं बताई, वो हम स्पेशली बात करेंगे अलग कैटेगरी में जिसको हम फर्श सजावट बोलेंगे।
एट्थ नंबर पे है राजस्थान। राजस्थान स्टेट की है आपके फड़ चित्रकला। कौन सी चित्रकला है? फड़। इसको आप इंग्लिश में भी लिख सकते हैं पी एच ए डी, फड़। फड़ चित्रकला ये राजस्थान से संबंधित है। समझ में आ रहा है? फड़ चित्रकला। इसमें क्या था? राजस्थान की लोक चित्रकला है, एक लोकप्रिय शैली है ये वहां की। चित्रकला की इस शैली को पारंपरिक रूप से कपड़ों के लंबे टुकड़ों पर फड़ के रूप में जाना जाता है। लोकनायक देव, देव नारायण सभी चरणों में है। भगवान कृष्ण, रामायण और महाभारत के दृश्य भी इसमें दिखाए जाते हैं। तो ये हो गई आपके राजस्थान की फड़ चित्रकला। आपको पता होना चाहिए फड़ चित्रकला कहाँ से है, तो राजस्थान से है। समझ में आ रहा है सभी स्टूडेंट्स को कि हम किसकी बात कर रहे हैं? हम भारत की चित्रकला की बात कर रहे हैं, ट्रेडिशन फोक, आप समझ लीजिए पेंटिंग्स की बात कर रहे हैं, फोक आर्ट की बात कर रहे हैं। क्लियर है? मैं स्पेशली एक अलग वीडियो बनाऊंगी फ्लोर पेंटिंग का कि फर्श सजावट में हम कहाँ कहाँ। अब ऐसा तो आपसे क्वेश्चन पूछता नहीं है कि अल्पना फर्श सजावट कहाँ की जाती है, आपसे सिंपल पूछते हैं अल्पना कहाँ की जाती है। जैसे लास्ट ईयर पूछा गया था तो उसका आंसर था वेस्ट बंगाल में की जाती है। पूछ लेंगे मांडला कहाँ की जाती है, तो मांडला आपके राजस्थान में की जाती है। तो ऐसे ही इसमें से भी क्वेश्चन पूछ लेते हैं कि भाई मधुबनी कहाँ की है, तो मधुबनी बिहार की है। मंजूषा कहाँ की है, तो बिहार की है। कलमकारी कहाँ की है, तो आप बता दोगे आंध्र प्रदेश की है। फड़ कहाँ की है, तो आप बता देना राजस्थान की है। तो इस तरीके से आप इसको नोट डाउन कर लीजिए, अपने नोट्स में लिख लीजिए। क्लियर है स्टूडेंट? नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है आपके आंध्र प्रदेश की। तो जैसे कि अभी हमने बात करी, कलमकारी जो है वो आपके किस राज्य से संबंधित है? कलमकारी पेंटिंग्स आपके आंध्र प्रदेश राज्य से संबंधित हैं। आंध्र प्रदेश की ये अत्यंत ही प्राचीन लोक कला है। जैसे कि नाम से स्पष्ट है, कलमकारी का अर्थ होता है कलम की कारीगरी, मतलब इसमें पेन जो कलम होती है उससे ये पेंटिंग की जाती है। ठीक है, कलम की कारीगरी है। इसकी जड़ें आंध्र प्रदेश के श्री कालाहस्ती और मछलीपुरम नामक नगरों में है। श्री कालाहस्ती में आज भी कलमकारी के लिए कलम का उपयोग होता है, जबकि मछलीपुरम में अब ठप्पों का मतलब ब्लॉक्स का यूज करने लगे हैं। तो कलमकारी कहाँ की पेंटिंग है, यह क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आंध्र प्रदेश की जो है वो कलमकारी पेंटिंग है। समझ में आ रहा है सभी स्टूडेंट्स के? सब नोट्स करते जा रहे हैं, नोट डाउन करते चलिए। हालांकि पीडीएफ तो मैं टेलीग्राम चैनल पर डाल दूंगी, लेकिन फिर भी एक जगह आप पॉइंट आउट कर लीजिए और उसको लिस्ट बना लीजिए और अपने सामने कहीं पर पेस्ट कर लीजिए, ताकि डेली आप उसको क्या कर सकें, रिवाइज कर सकें। तो कलमकारी आंध्र प्रदेश की पेंटिंग है। नेक्स्ट देखते हैं स्टूडेंट्स। नेक्स्ट है आपके नंबर टेन महाराष्ट्र की पेंटिंग है, जिसको सभी जानते हैं वर्ली आर्ट या वर्ली पेंटिंग के नाम से। तो वर्ली जो है महाराष्ट्र का एक बहुत ही आपके प्रचलित भारतीय लोक कला है। वर्ली पेंटिंग महाराष्ट्र की लोक चित्रकला है। वर्ली शब्द सबसे बड़ी जनजाति से प्रेरित है जो मुंबई महाराष्ट्र के उत्तरी भारी इलाकों में पाई जाती है। तो ये भी एक जनजाति है और ये जनजाति इस पेंटिंग को बनाती हैं। ठीक है, वर्ली पेंटिंग की यह कला मुख्य रूप से महाराष्ट्र में उत्तरी सह्याद्री रेंज में रहने वाले जनजातियों द्वारा प्रचलित है।
इस आदिवासी कला की उत्पत्ति महाराष्ट्र में हुई, जहां आज भी ये पेंटिंग जो है बनाई जाती है और कुछ इस तरीके का आपको देखने के लिए मिलेगा। ये ये जो डिजाइन है ये वर्ली पेंटिंग में ही देखने के लिए मिलता है। इसमें जो इंसानों को है वो कुछ इस तरीके से आपके ट्रायंगल बना के जो है ऐसे करके दिखाया जाता है। तो ये वर्ली पेंटिंग है, ठीक है। इसको क्या बोलते हैं हम? वर्ली आर्ट या वर्ली पेंटिंग के नाम से जानते हैं। अब आपसे क्वेश्चन क्या बनेगा कि वर्ली कहाँ की मुख्य जो है लोक कला है, तो आपको पता होना चाहिए महाराष्ट्र की मुख्य लोक कला है। समझ में आ रहा है सभी स्टूडेंट्स के? नेक्स्ट चलते हैं हम। नेक्स्ट है आपके स्टूडेंट्स वेस्ट बंगाल की। तो वेस्ट बंगाल में आज हम पहले बात कर रहे हैं कालीघाट पेंटिंग की। किसकी बात कर रहे हैं? कालीघाट। कालीघाट आपके ये कैलकाटा में स्पेशली पाई जाती है ये जगह, और कैलकाटा आपके कहाँ है? वेस्ट बंगाल में है। तो कालीघाट, कालीघाट पैठ का जन्म आपके 19वीं शताब्दी बंगाल में कालीघाट काली मंदिर, कालीघाट कोलकाता, भारत के आसपास काली मंदिर में आगंतुकों द्वारा उठाए गए स्मारिका के समान होने के कारण हुआ था, जो समय के साथ चित्रकला के रूप में विकसित हो गया। इसमें स्पेशली माँ काली की फोटोज को बनाया जाता है, माँ काली के चित्रों को बनाया जाता है। माँ काली का मंदिर है वहां पर, और उस वहां पर जो है देखिए इस, इस फोटो में भी ये ऐसी ही पेंटिंग होती है। और इसमें भी आप देखेंगे कि माँ दुर्गा, माँ काली, क्योंकि बंगाल में आपके दुर्गा पूजा होती है, बहुत ज़्यादा वहाँ पे पूजा की जाती है माँ की, तो उसी को जो है इस पेंटिंग में दर्शाया जाता है। समझ में आ रहा है? भारतीय चित्रकला का ये एक अलग स्कूल है। हिंदू देवी देवताओं, अन्य पौराणिक पात्रों के चित्रण से कालीघाट चित्रों में विभिन्न विषयों को दर्शाने के लिए विकसित किया गया है। भगवान ही बनाए जाते हैं और भगवान में भी स्पेशली इसमें माँ का चित्रण किया जाता है, चाहे वो दुर्गा माँ का हो, चाहे वो काली माँ का हो। इस तरीके से इन पेंटिंग्स को बनाया जाता है। इनका नाम क्या है? तो कालीघाट पेंटिंग नाम है। और ये कहाँ की फेमस है? ये आपके वेस्ट बंगाल की फेमस है। तो ये आपको याद रखना होगा स्टूडेंट्स, ये आपको याद रहना भी चाहिए कि कालीघाट कहाँ से है, तो वेस्ट बंगाल से है। नेक्स्ट देखते हैं हम, नेक्स्ट वेस्ट बंगाल की ही है पटुआ पेंटिंग। कौन सी पेंटिंग है? ये पटुआ पेंटिंग है। इसको इंग्लिश में भी आप पटुआ पेंटिंग ही बोलते हैं। क्या बोलेंगे? पटुआ पेंटिंग्स। समझ में आ रहा है आपको? क्लियर हो रहा है स्टूडेंट्स? पटुआ आर्ट आप बोल सकते हैं इंग्लिश में, ज्यादा से ज्यादा आप इसको लिख लीजिए पटुआ आर्ट। ये भी भारतीय लोक चित्रकला है जिसकी उत्पत्ति आपके पश्चिम बंगाल में हुई थी। इस प्रकार की कला पारंपरिक रूप से कपड़ों के एक टुकड़े पर खींची जाती है, जिसे पाटी या पट्टा के रूप में जाना जाता है। पाटी या पट्टा कपड़े को ही बोल देते हैं और कपड़े के ऊपर जो है ये फैब्रिक, ये डिजाइनिंग की जाती है, ये ड्राइंग, ये पेंटिंग बनाई जाती है। कुछ इस तरीके का डिजाइन इसमें बनाया जाता है। तो ये पटुआ पेंटिंग भी आपके कहाँ की है? वेस्ट बंगाल की पेंटिंग है। एक ट्रेडिशनल, एक वहां की जो है आपके लोक चित्रकला है। नेक्स्ट देखते हैं स्टूडेंट, नेक्स्ट हम किसकी बात करेंगे? नेक्स्ट बात करेंगे हम ओडिशा की। तो ओडिशा में आपके पटचित्र बनाए जाते हैं। क्या बनाए जाते हैं? पटचित्र। ओडिशा की क्या है? पटचित्र। पटचित्र का मतलब ही, पट का मतलब ही होता है कपड़ा, तो अर्थात कपड़े पे बनाया जाने वाला चित्र पटचित्र कहलाता है। जो पट है इस पट का अर्थ ही होता है आपके कपड़ा, फैब्रिक। तो फैब्रिक के ऊपर ये जो है पेंटिंग आपके की जाती है और इसमें स्पेशली भगवान जगन्नाथ जी हैं वहां पे, तो जगन्नाथ जी के आपके चित्र बनाए जाते हैं, सुभद्रा उनकी बहन के चित्र बनाए जाते हैं, इसके अलावा भगवान कृष्ण के भी चित्र बनाए जाते हैं, मतलब हिंदू देवी देवताओं के ही चित्र बनाए जाते हैं। बहुत बहुत ज़्यादा इसमें जो चित्र आपको देखने के लिए मिलेंगे वो भगवान जगन्नाथ जी के देखने के लिए मिलेंगे, क्योंकि उड़ीसा में आपके जगन्नाथ टेम्पल है, तो वहाँ का जो चित्र है, चित्रकला चित्रकारी आपको देखने के लिए इसमें मिलती है उड़ीसा में। तो उड़ीसा का क्या फेमस है आपके पटचित्र। पट का अर्थ क्या होता है? पट का अर्थ आपके कपड़ा होता है। पटचित्र उड़ीसा की पारंपरिक चित्रकला है। इन चित्रों में हिंदू देवी देवताओं को दर्शाया जाता है, तो ये आपको पता होना चाहिए, ये आप नोट कर लीजिए। पटचित्र कहाँ से है? उड़ीसा से संबंधित है। और कुछ इस तरीके के आपको डिजाइन इसमें देखने के लिए मिलेगा। नेक्स्ट है स्टूडेंट, बिहार का एक और चित्र है। बिहार की सबसे फेमस पेंटिंग जिसे आप मधुबनी के नाम से जानते हैं, मधुबनी चित्रकला। सभी को पता है कि मधुबनी जो है वहां पर बिहार में एक जिला है, वहां से संबंधित है। और इसमें क्या किया जाता है, इसको जो है आपके मिथिला चित्रकला के नाम से भी जानते हैं। तो ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि इसको मिथिला चित्रकारी भी कहते हैं। यह चित्रकला बिहार राज्य की लोक कला है। बिहार में एक जिला है मधुबन, जिसका अर्थ है शहद का जंगल। तो ये कुछ आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको आप नोट कर लीजिए। मे बी यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है, है ना, मे बी शायद यहाँ से क्वेश्चन बन जाए कि भाई मधुबन का क्या अर्थ है, तो मधुबन का अर्थ है शहद का जंगल। वैसे मोस्टली मैंने देखा है प्रीवियस ईयर में सिंपल आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि मधुबनी कहाँ की पेंटिंग है, तो आप बता दोगे बिहार की पेंटिंग है। या मैं सिंपल पूछ सकती हूँ आपसे पटचित्र कहाँ की पेंटिंग है, तो आप बता देना उड़ीसा की पेंटिंग है। कलम कहानी कहाँ से संबंधित है, तो आंध्र प्रदेश से संबंधित है। बस ऐसे ही क्वेश्चंस बनते हैं, प्रीवियस ईयर में मैंने देखा है। कुछ भी क्वेश्चन अगर आपसे बनेगा तो सिंपल बनेगा, तो ज़्यादा उसमें हैक्टिक होने की और परेशान होने की जरूरत नहीं है। अगर आप पढ़ सकते हैं इसके अंदर जाकर के आपको इंटरेस्ट है, आपको एक नोट्स बनाने हैं, इंटरेस्ट हो आप कि कैसे बनाई जाती है, इसमें किस किस चीज़ का यूज़ किया जाता है, तो आप पढ़ सकते हो। सब कुछ नेट पे अवेलेबल है। क्लियर है? मैंने आपको एक क्लू दे दिया है कि ये इंपॉर्टेंट है, आप ये पढ़ सकते हो। हालांकि सिंपल आपसे पूछेंगे मधुबनी चित्रकला किस क्षेत्र से संबंधित है, आप बता दो कि बिहार से। यह चित्रकला मधुबनी जिले की स्थानीय कला है, मतलब लोकल वहां की कला है और भारत की आपके ट्रेडिशनल कला है। समझ में आ गया? सिंपल समझ को सबको समझ में आ गया। तो ये है आपके बिहार की मधुबनी पेंटिंग और ये भी आपको इस तरीके का कुछ दिखाई देता है चित्र। चलिए नेक्स्ट देखते हैं स्टूडेंट्स। नेक्स्ट अब कुछ भी नहीं है, इतनी ही पेंटिंग्स थी। तो अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो आप लोग लाइक कर देना, शेयर कर देना, सब्सक्राइब कर देना। ये आज हमने बात करी है ट्रेडिशनल फोक आर्ट की, मतलब ट्रेडिशनल पेंटिंग्स की। फिर बाद में हम बात करेंगे किसी दिन ट्रेडिशनल एम्ब्रॉयडरीज की। एंड अभी मैं आपको नेक्स्ट जब भी कराऊंगी तो मैं आपको फ्लोर पेंटिंग्स कराऊंगी, फर्श सजावट, जिसमें रंगोली महाराष्ट्र में करते हैं, चौक पूर्णा उत्तर प्रदेश है, अल्पना पश्चिम बंगाल है, एपन उत्तराखंड है। तो ये स्पेशली आपके फर्श सजावट में आ जाते हैं, उसकी बात हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तब तक के लिए आप लोग अपना ध्यान रखिए। आपको अगर वीडियो पसंद आया है तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर कर दीजिएगा और टेलीग्राम पर आप ज्वाइन हो जाइए, वहां पर ये पीडीएफ आपको एज इट इज मिल जाएगा। ओके स्टूडेंट्स, चलिए बाय बाय, नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Always support women empowerment and thank you so much guys, bye.